हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel your study guide पर। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम सभी SSC MTS के लिए दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट जो Gk gs और करंट अफेयर के क्वेश्चन हो सकते हैं उन सभी क्वेश्चनों को यहाँ पर पुटअप किया हूँ। दोस्तों अगर आप सभी का एग्जाम चार नवंबर से लेकर कहाँ से दोस्तों चार नवंबर से लेकर और चौदह नवंबर के बीच में है तो आप सभी के लिए वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि दोस्तों मैंने हर जितने भी SSC MTS में पेपर हुए हैं हर शिफ्टों का एनालिसिस किया है, फिर देखा है जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, जो बार बार शिफ्टों में रिपीट हो रहे हैं, उन्हीं क्वेश्चनों को मैंने यहाँ पर पुटअप किया है। तो आपके लिए वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है दोस्तों। अगर आप यह वीडियो ले लेते हैं तो आप क्या Gk gs का दोस्तों लगभग सत्तर से अस्सी परसेंट, कितना दोस्तों सत्तर से अस्सी परसेंट पोर्शन कवर होने वाला है मात्र एक वीडियो से। दोस्तों मैं सौ परसेंट नहीं बोल सकता, क्योंकि दोस्तों मुझे पता है कि एक वीडियो से आप सभी का सौ परसेंट कवर नहीं होने वाला है, लेकिन सत्तर से अस्सी परसेंट दोस्तों पोर्शन इसी में से आएगा, क्योंकि बार बार ये क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं हर शिफ्ट में। तो आप सभी के शिफ्टों में भी आने की संभावना है, इसलिए आप सभी टाइम निकाल कर यह वीडियो जरूर देख लें। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन आज का। पहला क्वेश्चन क्या है, बहु उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? बिहू उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है, ये आपसे से पूछा जा रहा है। तो राइट आंसर क्या है, ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल राइट है, असम। असम राज राज्य में दोस्तों बिहू उत्सव मनाया जाता है। आगे देखते हैं, उगादी उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? उगादी उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो राइट आंसर क्या है दोस्तों, आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में दोस्तों उगादी उत्सव मनाया जाता है। कहाँ पर? उगादी उत्सव आंध्र प्रदेश, बिहू उत्सव असम। इस प्रकार आप याद कर सकते हैं। रजनी गबरा हरिणी गबरा उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? रजनी गबरा और हरिणी गबरा किस राज्य में मनाया जाता है? तो राइट आंसर क्या है दोस्तों, जो है असम। किस कौन सा ऑप्शन सही है? ऑप्शन डी बिल्कुल हमारा ठीक है, असम। असम राज्य में रजनी गबरा और हरिणी गबरा मनाया जाता है। आगे देखते हैं, अबुबाची उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? अबुबाची उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों, ऑप्शन डी इसका भी राइट आंसर है, असम। अबुबाची कहाँ पर? असम। बिहू असम, उगादी आंध्र प्रदेश और दोस्तों अबुबाची जो है असम। इस प्रकार आप याद कर सकते हैं। आगे देखते हैं, the race of my life, the race of my life किसकी आत्मकथा है? The race of my life किसकी आत्मकथा है? तो राइट आंसर क्या है, मिल्खा सिंह। किसकी है? मिल्खा सिंह की। आगे देखते हैं, वल्लभी विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? वल्लभी विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है? तो राइट आंसर क्या है, गुजरात। किस राज्य में है? गुजरात राज्य में है। आगे देखते हैं, संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? जब संसद में संयुक्त बैठक बुलाई जाती है, संयुक्त बैठक वो होती है जिसमें जिसमें दोस्तों लोकसभा के सदस्य और राज्यसभा के सदस्य सभी शामिल होते हैं, उसे संयुक्त बैठक कहते हैं। तो इसकी अध्यक्षता कौन करता है, ये आपसे से पूछा जा रहा है। तो राइट आंसर क्या है, लोकसभा अध्यक्ष। कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष करता है। चलिए आगे देखते हैं, सोनार का विस्तार क्या है? सोनार का विस्तार क्या है ये आपसे इसे पूछा जा रहा है। तो ध्वनि नेविगेशन और रेंजिंग जो है सोनार का विस्तार रूप है। आगे देखते हैं, संयुक्त बैठक बुलाने का अधिकार किसे प्राप्त है? संयुक्त बैठक बुलाने का अधिकार किसे प्राप्त है? तो राइट आंसर क्या है दोस्तों? राष्ट्रपति। किसको प्राप्त है? राष्ट्रपति को प्राप्त है। किस अनुच्छेद के तहत बुलाते हैं? तो अनुच्छेद 108 के तहत दोस्तों राष्ट्रपति जो है संयुक्त बैठक बुला सकते हैं। और इसकी अध्यक्षता, अध्यक्षता कौन करता है? तो लोकसभा अध्यक्ष करते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है, मूल अधिकारों की संख्या कितनी है? मूल अधिकार बोल लें या मौलिक अधिकार बोल दें, बात एक ही है। मूल अधिकार की संख्या कितनी है? तो राइट आंसर क्या है दोस्तों? क्या है? छः। और मूल अधिकार कहाँ से लिया गया है? यूएसए से लिया गया है, ये भी आप याद रखिएगा। और किस अनुच्छेद में, किस कितने से कितने अनुच्छेद में इसका वर्णन किया गया है? तो बारह से पैंतीस, बारह से पैंतीस अनुच्छेद में दोस्तों मौलिक अधिकार का वर्णन किया गया है। कहाँ से लिया गया है? यूएसए से, हमारे भारतीय संविधान में ग्रहण किया गया है। मूल अधिकारों की संख्या कितनी है? छः है। पहले कितनी थी? पहले दोस्तों मूल अधिकारों की संख्या सात थी, लेकिन चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के तहत दोस्तों सातवां मौलिक अधिकार जो संपत्ति का मौलिक अधिकार था उसे समाप्त कर कर अनुच्छेद तीन सौ एक के तहत उसे कानूनी अधिकार बना दिया गया। ये भी आप याद रखिएगा। वो को चलिए देखते हैं कौन कौन से हैं जो हमें मौल मौलिक अधिकार प्राप्त हैं। वो छः मौलिक अधिकार कौन से हैं? पहला है समता का अधिकार। समता का अधिकार दोस्तों जो है सभी को एक समान रूप से देखना, किसी के साथ भेदभाव न करना, यही समता का अधिकार है। दूसरा है स्वतंत्रता का अधिकार। स्वतंत्रता का अधिकार आप भारत में कहीं भी आ जा सकते हैं, अपनी बात को रख सकते हैं, ये हमारी स्वतंत्रता का अधिकार है। शोषण के खिलाफ अधिकार। शोषण के खिलाफ दोस्तों जैसे पहले जो होता था कि जो मतलब पहले मजदूरी करा लेते थे लोग, लेकिन आपको मजदूरी नहीं देते थे, बड़े लोग छोटे लोग को दबाते थे, उनका शोषण करते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं है। शोषण के विरुद्ध अधिकार दोस्तों तेईस से चौबीस में इसका वर्णन किया गया है, या हमें अधिकार प्राप्त हो चुका है। धर्म के स्वतंत्रता का अधिकार, कौन सा? धर्म के स्वतंत्रता का अधिकार, मतलब भारत में आप किसी भी धर्म को मान सकते हैं, किसी को बाध्य नहीं किया जाता है कि आप ये धर्म माने। भारत कोई अपना धर्म नहीं है, यहाँ पर हर नागरिक का अपना धर्म है। आगे देखते हैं सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार। यहाँ पर दोस्तों अब जो अल्पसंख्यक हैं उन्हें अधिकार मिला है कि आप अपने धर्म को विकसित करने के लिए अपना कॉलेज या स्कूल खोल सकते हैं, ये इनको मिला है। ये दोस्तों किसमें है? उनतीस सौ उनतीस और तीस अनुच्छेद में इसका वर्णन किया गया है। संवैधानिक उपविचारों का अधिकार ये हमारा छठा है। संवैधानिक उपविचारों का अधिकार दोस्तों ये है कि अगर आप आपका मौलिक अधिकार कोई जो दोस्तों हनन करता है तो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जो पांच रिट जारी करते हैं, जिसके साथ दोस्तों जो आपके मौलिक अधिकार का हनन करता है उसे गिरफ्तार किया जाता है। ये हमारे दोस्तों जो है छह मौलिक अधिकार थे। आगे देखते हैं, विश्व की सबसे लंबी महाद्वीपीय पर्वत श्रृंखला कौन सी है? विश्व की सबसे लंबी महाद्वीपीय पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो राइट आंसर क्या है? ऑप्शन बी बिल्कुल राइट है, एंडीज पर्वत। कौन सी? एंडीज पर्वत है। आगे देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र के संस्थापक सदस्य के रूप में कितने देशों ने भाग लिया? संयुक्त राष्ट्र के संस्थापक के सदस्य के रूप में कितने देशों ने भाग लिया था? तो राइट आंसर क्या है? ऑप्शन हमारा दोस्तों सी बिल्कुल राइट है, इक्यावन। कितने? इक्यावन सदस्यों ने भाग लिया था। विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? तो राइट आंसर क्या है? प्रशांत महासागर। कौन सा है? प्रशांत महासागर। और प्रशांत महासागर में दोस्तों मेरियाना गर्त है, जो विश्व की सबसे गहरी गर्त है, जिसकी गहराई जो है ग्यारह हज़ार तैंतीस मीटर है। ये भी आप याद रखिएगा। आगे देखते हैं, विश्व का सबसे छोटा महासागर कौन सा है? विश्व का सबसे छोटा महासागर कौन सा है? तो आर्कटिक महासागर जो है विश्व का सबसे छोटा महासागर है और प्रशांत महासागर विश्व का सबसे बड़ा महासागर है। चलिए आगे देखते हैं, मृत सागर किन दो देशों के बीच स्थित है? मृत सागर किन दो देशों के बीच स्थित है? जॉर्डन और स्वीडन के, जॉर्डन और इजराइल के, तुर्की और संयुक्त राज्य अमीरात के, संयुक्त राज्य अमीरात और मिस्र से। तो राइट आंसर क्या है? जॉर्डन और इजराइल के बीच दोस्तों जो है मृत सागर स्थित है। आगे देखते हैं, किस देश ने अठारह सौ छियासी में अमेरिका को स्टेचू ऑफ लिबर्टी उपहार में दी थी? किस देश ने अठारह सौ छियासी ईस्वी में अमेरिका को स्टेचू ऑफ लिबर्टी उपहार में दी थी? तो राइट आंसर क्या है? फ्रांस। किसने दी थी? फ्रांस ने। चलिए आगे देखते हैं अब, बरमुडा ट्रायंगल क्षेत्र किस महासागर में स्थित है? बरमुडा ट्रायंगल क्षेत्र किस महासागर में स्थित है? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल राइट है, अटलांटिक महासागर। किस महासागर में है? अटलांटिक महासागर में स्थित है। आगे देखते हैं, कौन सी नदी इंग्लैंड के लंदन शहर से होकर बहती है? कौन सी नदी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बार बार रिपीट होते हैं आप सभी के एग्जाम में। कौन सी नदी इंग्लैंड के लंदन शहर से होकर गुजरती है? तो नदी सेवरन, टेम्स नदी, नदी सेवरन, उपयुक्त में कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या है? ऑप्शन हमारा भी बिल्कुल राइट है, टेम्स नदी। कौन सी है? टेम्स नदी होकर गुजरती है। विश्व की सबसे ऊंची मीनार कौन सी है? विश्व की सबसे ऊंची मीनार कौन सी है? आप कुतुब मीनार को मत सोचिएगा क्योंकि वो आंसर गलत है। विश्व की सबसे ऊंची मीनार कौन सी है? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल ठीक है, टोक्यो स्काई ट्री जो जापान में स्थित है, ये विश्व की सबसे ऊंची मीनार है।
आगे देखते हैं, यहाँ से यह भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, विश्व की सबसे ऊंची जो जो कुतुब मीनार, सॉरी दोस्तों, जो मीनार है वो किस देश में स्थित है? तो राइट आंसर क्या होगा? जापान। विश्व में बिना मरुस्थल वाला एकमात्र महाद्वीप कौन सा है? विश्व में बिना मरुस्थल वाला एकमात्र महाद्वीप कौन सा है? तो यूरोप महाद्वीप में दोस्तों एक भी मरुस्थल नहीं पाई जाती, ये भी आप याद रखिएगा। आगे देखते हैं, स्पेन की राजधानी कौन सी है? स्पेन की राजधानी कौन सी है? बार्सिलोना, मेड-, मैड्रिड, सेविले, लिस्बो। तो राइट आंसर क्या है? ऑप्शन भी हमारा ठीक है, मैड्रिड जो है वो स्पेन की राजधानी है। यहाँ से दोस्तों, यहाँ से यह भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि किस देश की मुद्रा कौन सी है, यहाँ का राष्ट्रीय खेल क्या है, वहाँ का राष्ट्रीय पशु, पशु क्या है, ये पूछा जा सकता है। इसलिए आप ये भारत के जितने भी पड़ोसी देश हैं उन सभी का यह याद जरूर कर लीजिएगा। अगर आप सभी को इस, इसकी दोस्तों क्लास चाहिए तो वो भी कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, आप सभी के लिए क्लास लाई जाएगी। आगे देखते हैं, सर्वाधिक झीलों वाला देश कौन सा है? सर्वाधिक झीलों वाला देश कौन सा है? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा ए होगा, कनाडा। कनाडा जो है सर्व, सर्वाधिक झीलों वाला देश है। आगे देखते हैं, किस देश में सबसे अधिक समय क्षेत्र है? किस देश में सबसे अधिक समय क्षेत्र है? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा बी है, फ्रैंक। फ्रैंक देश जो है दोस्तों यहाँ पर सर्व, सर्वाधिक समय क्षेत्र है। ये आप सभी के एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन ही दोस्तों, अपने तरफ से मैंने एक भी क्वेश्चन नहीं लिया है। एमू पक्षी किस देश में पाया जाता है? एमू पक्षी किस देश में पाया जाता है? न्यूजीलैंड, जापान, ऑस्ट्रेलिया या थाईलैंड। तो राइट आंसर ऑप्शन सी होगा, ऑस्ट्रेलिया में। कहाँ पर? ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। आगे देखते हैं, भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा का आयोजन किया जाता है। ये आप सभी के दोस्तों अभी जो तेईस, तेईस जो सितंबर, तेईस अक्टूबर में दोस्तों जो पेपर हुआ वहाँ पर यह क्वेश्चन आया था SSC MTS में, भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा का आयोजन कहाँ पर किया जाता है? तो राइट आंसर क्या है? उड़ीसा राज्य में। कहाँ पर? उड़ीसा राज्य में किया जाता है। सदन के कुल सदस्यों की 50% से अधिक और वर्तमान में उपस्थित सदस्यों की दो तिहाई का बहुमत, बहुमत और मतदान से क्या आशय है? तो राइट आंसर क्या है दोस्तों? विशिष्ट बहुमत। क्या है? विशिष्ट बहुमत है। सदन के कुल सदस्यों के 50% और उससे अधिक वर्तमान में उपस्थित सदस्यों के दो तिहाई बहुमत को क्या कहते हैं? विशिष्ट बहुमत कहते हैं। आगे देखते हैं, पर-, प्रसिद्ध पुस्तक मालविका अग्नि किसने लिखी? प्रसिद्ध पुस्तक मालविका अग्नि किसने लिखी? तो राइट आंसर क्या है? कालिदास ने। किसने? कालिदास ने लिखी है। वल्लभी विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है? वल्लभी विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है? तो गुजरात में। ये भी आप सभी के एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है दोस्तों। वैसे तो सब पूछे गए हैं, ये नहीं है कि एक ही क्वेश्चन पूछा गया है। कौन सा, कौन भारतीय संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करता है? तो राइट आंसर क्या है? लोकसभा अध्यक्ष। कौन करता है दोस्तों? लोकसभा अध्यक्ष करता है। सोनार का विस्तार क्या है? ध्वनि नेविगेशन रेंजिंग। क्या है? ध्वनि, ध्वनि नेविगेशन रेंजिंग। किसी वस्तु को प्रक्षेपित करने का, प्रक्षेपित करने पर उसकी आरंभिक स्थिति और प्रक्षेपण के द्वारा गिरने के दौरान उसके द्वारा तय की गई दूरी क्या कहलाती है? ये आपसे दोस्तों देख सकते हैं क्वेश्चन कितना घुमा रहा है। फिर से क्वेश्चन देख लें। किसी वस्तु को प्रक्षेपित करने पर उसकी आरंभिक स्थिति और प्रक्षेपण के दौरान गिरने के प्रक्षेपण के द्वारा गिरने के दौरान उसके द्वारा तय की गई दूरी क्या कहलाती है? तो राइट आंसर क्या है? परास। क्या कहलाती है? पर, परास कहलाती है। मरकरी क्लोराइड का खनिज है। मरकरी किस क्लोराइड का खनिज है ये आपसे से पूछा जा रहा है। तो राइट आंसर क्या है? केलोमेल। किसका है दोस्तों? केलोमेल का है। आगे देखते हैं। संसद के द्वारा संविधान की प्रक्रिया और उसके संशोधन से जुड़ा अनुच्छेद 368 भारतीय संविधान के किस भाग में संग्रहित है? तो राइट आंसर क्या है? भाग 20। किसमें है दोस्तों? भाग 20 में इसे रखा गया है। अगर बात कर लें किस देश से ग्रहण किया गया भारतीय संविधान में जो अनुच्छेद 368 है जिसके द्वारा संविधान संशोधन होता है, तो साउथ अफ्रीका से। यहाँ से दक्षिणी अफ्रीका जो है दोस्तों, वहाँ से यह प्रावधान जो है वो भारतीय संविधान में ग्रहण किया गया है। अगर बात कर लें कि जब हमारा भारतीय संविधान बन रहा था तब कुल कितने देशों का संविधान पढ़ा गया था? तो दोस्तों कुल 60 देशों का। कितनी? 60 देशों के संविधान को पढ़ा गया था, जिसमें से 10 देशों के प्रावधानों को हमारे भारतीय संविधान में ग्रहण किया गया है। चलिए आगे देखते हैं। बेंजनामाइन का सामान्य नाम क्या है? बेंजनामाइन का सामान्य नाम क्या है? तो राइट आंसर क्या है? ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल राइट है, एनिलीन। क्या है? एनिलीन है। आगे देखते हैं। प्रसिद्ध खिलाड़ी खसाबा जाधव का संबंध है। प्रसिद्ध खिलाड़ी खसाबा जाधव का संबंध है। तो राइट आंसर क्या है? किससे हैं ये जुड़े? कुश्ती से जुड़े हैं। किससे हैं? कुश्ती से। आगे देखते हैं। संविधान के अनुच्छेद 370 के तहत कौन सा राज्य आता है? संविधान के अनुच्छेद 370 के तहत कौन सा राज्य आता है? तो जम्मू कश्मीर। कौन सा है? जम्मू कश्मीर। हालांकि दोस्तों ये जम अब जो 370 धारा है ये कुछ समाप्त हो गई है, लेकिन अभी पूर्ण रूप से समाप्त नहीं हुई है। अप्रत्यक्ष कर है। अप्रत्यक्ष कर कैसा होता है? तो वस्तु एवं सेवा कर जो है वही अप्रत्यक्ष कर है। कौन? वस्तु एवं जो सेवा कर होता है वही अप्रत्यक्ष कर होता है। मार्शल आर्ट कलारी पट्टिट्टू की उत्पत्ति हुई थी? किस राज्य से हुई है? तो राइट आंसर क्या है? केरल से। किस राज्य से है? केरल से है। आगे देखते हैं, उन्नीस सौ बावन में ओलंपिक खेलों में स्वतंत्र भारत ने अपना पहला व्यक्तिगत पदक जीता जो आयोजित हुआ था। उन्नीस सौ बावन में ओलंपिक खेलों में स्वतंत्र भारत ने अपना पहला व्यक्तिगत पदक जीता जो आयोजित हुआ था। तो राइट आंसर क्या है दोस्तों? इसका है हेल्स, कौन सा दोस्तों? हेलसिंकी। क्या है? हेलसिंकी जो है इन्होंने जीता था। आगे देखते हैं, दिल्ली के किस सुल्तान ने पहली बार कुतुब मीनार के निर्माण की शुरुआत की? दिल्ली के किस सुल्तान ने पहली बार कुतुब मीनार की निर्माण की शुरुआत की थी? तो राइट आंसर क्या है? कुतुबुद्दीन ऐबक। इन्हें दोस्तों दास वंश का संस्थापक भी माना जाता है। और अगर पू-, किसने पूरा किया कुतुब मीनार का निर्माण ये पूछा जाए तो इल्तुतमिश होगा। कौन होगा? इल्तुतमिश। इल्तुतमिश को दासों का दास कहा जाता है, ये भी आप याद रखिएगा, क्योंकि वो जो है कुतुबुद्दीन ऐबक का दास था और कुतुबुद्दीन ऐबक खुद एक दास था, इसलिए इल्तुतमिश को दासों का दास कहा जाता है। आगे देखते हैं, नीति आयोग के सीईओ कौन है? ये आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है कि ये आंसर राइट है कि नहीं है। अब अमिताभ कांत कौन है? अमिताभ कांत जो है नीति आयोग के सीईओ हैं। हिमा-, हिमाचल प्रदेश का लोकप्रिय नृत्य कौन सा है? हिमाचल प्रदेश का लोकप्रिय नृत्य क्या है? तो चरबा। अगर गरबा की बात कर लें तो गुजरात का हो जाएगा, चरबा की बात कर लें तो हिमाचल प्रदेश हो जाएगा, ये भी आप याद रखिएगा। आगे देखते हैं, भारत के संघीय न्यायालय की स्थापना की गई थी। भारत के संघीय न्यायालय की स्थापना कब की गई थी, ये आपसे से पूछा जा रहा है। तो उन्नीस सौ सैंतीस में। कब की गई थी? उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में की गई थी। ओपन एंडेड और क्लोज एंडेड स्कीम में डॉट डॉट में उपयोग की जाने वाली शर्तें हैं, कौन सी है? तो राइट आंसर क्या है? मेनू म्यूचुअल फंड। क्या है? म्यूचुअल फंड है। आगे देखते हैं, समय अवधि के अनुसार प्रोफेसर मार्शल ने बाजारों का वर्गीकरण किया। मतलब कितने दोस्तों यहाँ पर पूछा जा रहा है, जो प्रोफेसर मार्शल हैं उन्होंने बाजारों का वर्गीकरण कितने भागों में किया था? तो राइट आंसर क्या है? चार वर्गों में। कितने वर्गों में किया था? चार वर्गों में। इकोनॉमिक्स का एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे आप याद रखिएगा। आगे देखते हैं, दांत की ऊपरी चमकदार सतह कहलाती है। दो जो दांत हैं उसकी ऊपरी जो चमकदार परत होती है उसे क्या कहते हैं? तो राइट आंसर क्या है? जड़। उसे क्या कहते हैं? जड़ कहते हैं। आगे देखते हैं, किस पंचवर्षीय योजना में गरीबी हटाओ के मुद्दे को पहली बार इसके मुख्य उद्देश्य के रूप में शामिल किया गया? तो राइट आंसर क्या है दोस्तों?
हमारा राइट आंसर है पांचवी योजना के अनुसार। और इस समय हमारे देश की प्रधानमंत्री कौन थी? तो इंदिरा गांधी जी थी, ये भी आप याद रखिएगा। भारतीय संविधान की संगठित विशेष विशेषता माना जाता है। भारतीय संविधान की संगठित व्यवस्था विशेषता माना जाता है। तो राइट आंसर क्या है? सशक्त केंद्र। क्या माना जाता है? सशक्त केंद्र माना जाता है। राज्यसभा को अस्थायी सदन माना जाता है। राज्यसभा को अस्थायी सदन माना जाता है। क्यों माना जाता है? क्योंकि सदन कभी भंग नहीं होता है, इसलिए इसे अस्थायी अस्थायी जो सदन माना जाता है। आद, आगे देखते हैं, आधुनिक मनु के नाम से किसे जाना जाता है? आधुनिक मनु के नाम से किसे जाना जाता है? तो बी आर अंबेडकर जी को जो है दोस्तों वो आधुनिक मनु के रूप में माना जाता है। अगर बात कर लें संविधान का जनक किसे कहा जाता है, तो बी आर अंबेडकर जी को ही कहा जाता है। आगे देखते हैं, तृतीय गोलमेल सम्मेलन कब आयोजित हुआ था? तृतीय गोलमेल सम्मेलन जो हुआ था वो कब आयोजित हुआ था? तो 1932 में। कब हुआ था? 1932 में। क्या इसमें गांधी जी ने भाग लिया था? तो नहीं लिया था। दूसरी गोलमेल मेल सम्मेलन में ही दोस्तों जो है गांधी जी ने जो है भाग लिया था, लेकिन उस तीसरे में उन्होंने भाग नहीं लिया था। आगे देखते हैं, डाट डाट सिलिकेट खनिजों का एक समूह है जिसमें परिपूर्ण दरार होती हैं, जिससे वे पतली प्लेटों में आसानी से विभाजित हो जाती हैं। तो जो डाट डाट है यह इस पर क्या आएगा? तो मीको, मीको जो सिलिकेट खनिज का एक समूह है, क्या, क्या है दोस्तों? मीको जो है सिलिकेट खनिज का एक समूह है जो जिसमें परिपूर्ण दरार हो, होती हैं, जिससे वे पतली प्लेटों में आसानी से विभाजित हो जाती हैं। तो राइट आंसर क्या होगा? मीको होगी। आगे देखते हैं, जन संपत्ति के संरक्षक के रूप में जाना जाता है। जन संपत्ति के संरक्षक के रूप में जाना जाता है, किसे जाना जाता है? तो राइट आंसर क्या है? हमारा राइट आंसर है दोस्तों नियंत्रक और महालेखक परीक्षक। किससे माना जाता है? नियंत्रक और महालेखक परीक्षक का। ये दोस्तों केंद्र सरकार के लेखे जोखे का कार्य करते हैं। अगर बात कर लें इनकी नियुक्ति कौन करता है, तो इनकी नियुक्ति जो है हमारे देश के राष्ट्रपति जी करते हैं। ये अपना त्याग पत्र किसे देते हैं? तो राष्ट्रपति को ही देते हैं, ये भी आप याद रखिएगा। ब्रेस्ट ब्रेस्टस्ट्रोक शब्द जुड़ा है, किससे जुड़ा है? तो राइट आंसर क्या है दोस्तों? तैराकी से। किससे? तैराकी से जुड़ा है। किस संवैधानिक संशोधन द्वारा केंद्र शासित क्षेत्र दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली के रूप में पुनर्गठित किया गया? किस संवैधानिक संशोधन द्वारा केंद्र शासित क्षेत्र दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली के रूप में पुनर्गठित किया गया? तो राइट आंसर क्या है? उनहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा दोस्तों ऐसा किया गया है।
आगे देखते हैं, तुगलक वंश की स्थापना की किसने की थी? तुगलक वंश की स्थापना किसने की थी, ये आप सभी से पूछा जा रहा है। तो राइट आंसर क्या है दोस्तों? गयासुद्दीन तुगलक ने। किसने की है? गयासुद्दीन तुगलक ने की है। केन्या की राजधानी कौन सी है? केन्या की राजधानी कौन सी है? तो नैरोबी जो है दोस्तों केन्या की राजधानी है। आगे देखते हैं, चंद्रमा और पृथ्वी के बीच की दूरी क्या है? चंद्रमा और पृथ्वी के बीच की न्यूनतम दूरी क्या है? तो तीन दशमलव आठ चार एक जीरो पाँच किलोमीटर। कितनी? तीन दशमलव आठ चार एक जीरो पाँच किलोमीटर चंद्रमा और पृथ्वी के बीच की दूरी है। आगे देखते हैं, पीटी उषा का उपनाम क्या है? पीटी उषा उषा का उपनाम क्या है? तो थ्योरली एक्सप्रेस जो है दोस्तों पीटी उषा का उपनाम है, ये भी आप याद रखिएगा। किस महाद्वीप में ग्रेट विक्टोरिया रेगिस्तान स्थित है? किस महाद्वीप में ग्रेट विक्टोरिया रेगिस्तान स्थित है? तो राइट आंसर क्या है? ऑस्ट्रेलिया। और सबसे छोटा महाद्वीप पूछ ले कौन सा है? तो ऑस्ट्रेलिया है। सबसे बड़ा महाद्वीप कौन, कौन सा है? एशिया है। ये भी आप याद रखिएगा। मोना लियो ज्वालामुखी पर्वत स्थित है, कहाँ पर स्थित है? तो हवाई द्वीप पर। कहाँ पर? हवाई द्वीप पर स्थित है। आगे देखते हैं अब, शहद के उत्पादन से संबंधित है। शहद के उत्पादन से कौन सी क्रांति संबंधित है? तो स्वर्ण स्वर्ण क्रांति। कौन सी है? स्वर्ण क्रांति संबंधित है। आगे देखते हैं, भारत का कौन सा संरक्षित क्षेत्र भारतीय जंगली गधों के लिए प्रसिद्ध है? भारत का कौन सा संरक्षित क्षेत्र भारतीय जंगली जो है गधों से के लिए प्रसिद्ध है? तो कच्छ का रण। कौन सा है दोस्तों? कच्छ का रण है। आगे देखते हैं, औरंगजेब के बाद मुगल साम्राज्य का अगला उत्तराधिकारी था। यहाँ पर पूछा जा रहा है जब औरंगजेब था उसके बाद अगला मुगल उत्तराधिकारी कौन बना था? तो राइट आंसर क्या है? बहादुर शाह प्रथम। कौन सा? बहादुर शाह प्रथम बना था। आगे देखते हैं, असम के सत्रिया नृत्य के संस्थापक के रूप में जाना जाता है। असम के सत्रिया नृत्य के संस्थापक के रूप में जाना जाता है। तो राइट आंसर क्या है? शंकर देव को। किसे? शंकर देव को माना जाता है। सांची के स्तूप कहाँ पर स्थित है? सांची का स्तूप कहाँ पर स्थित है? तो राइट आंसर क्या है? मध्य प्रदेश। कहाँ पर है? मध्य प्रदेश। तो फ्रेंड्स, आप सभी को वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आप सभी को इस क्लास की PDF चाहिए तो आप हमारे telegram channel से जुड़ सकते हैं, जिसकी लिंक मैं आप सबको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा कर दूंगा वहाँ से आप इस क्लास की PDF ले सकते हैं। Thank for watching this video.